दोस्तों, आज हम मोगरे के पौधे के ऊपर बात करने वाले हैं। मोगरे के पौधे को जनवरी में उचित पोषक तत्व देना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि दो महीने से पौधा है वो डोरमेंसी में था, कोई भी फ्लावरिंग्स पर नहीं हो रही थी। तो अगर जनवरी के महीने में आप इसे बढ़िया सा पोषक तत्व से भरपूर कोई फर्टिलाइज़र देते हैं तो आने वाले पंद्रह से बीस दिन में इसमें इतनी अच्छा फुटाव होगा, ढेरों कलियाँ बनेगी और पूरी गर्मी आपका पौधा फूलों से भरा रहेगा। दोस्तों नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम मोगरे के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों मोगरे का पौधा है वो तीन वैरायटी में आता है, देसी, हाइब्रिड और एक बेल की तरफ बढ़ने वाला होता है। मोगरे का पौधा जहाँ भी लगा होता है उस जगह को वो खुशबू से भर देता है दोस्तों। लेकिन क्या होता है कि दो सर्दी के दो महीने इसमें जो पौधा है डोरमेंसी में रहता है, बाकी के महीने इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग होती होती रहती है। और मोगरे को पौधा पौधे को है ना वो कैल्शियम से भरपूर खाद बहुत पसंद है। तो आज मैं ऐसी ही खाद आज पौधे को देने वाली हूँ। क्या देने वाली हूँ वो भी मैं आगे शेयर करने वाली हूँ, लेकिन लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको कुछ ऐसे काम बताऊंगी जो अगर इस टाइम आपने अपने पौधे पर कर लिए तो आने वाली पूरी गर्मी आपका पौधा फूलों से भरा रहेगा दोस्तों। तो सबसे पहले हमें करना है हार्ड प्रूनिंग। हमें मोगरे की पौधे की जनवरी के महीने में अभी बहुत ही बढ़िया टाइम है, बिल्कुल राइट टाइम है प्रूनिंग करने का। अगर इस टाइम हम अपने पौधे की प्रूनिंग कर देते हैं, और प्रूनिंग करने में कोई कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करनी है, अच्छे से प्रूनिंग करनी है। जितना अच्छे से आप प्रून अपने पौधे को करेंगे उतना ही पौधा बुशी बनेगा, घना बनेगा, उतनी सारी नई ब्रांचेज आएगी और जहाँ जहाँ से आप प्रूनिंग करेंगे वहीं से नई ब्रांचेज आएगी और नई ब्रांचेज पे ही कलियाँ बनेगी दोस्तों और ढेरों फूल खिलेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका पौधा बुशी हो, पूरी गर्मी आपका पौधा फूलों से भरे रहे, तो आपको ये काम तो करना ही है दोस्तों। प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी होती है सभी पौधों की, वैसे तो प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी होती है, लेकिन जनवरी महीने में मोगरे की पौधे की प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस टाइम पर आप जितनी भी आपकी जो ब्रांच ऊपर की तरफ निकली हुई है, जितनी भी डालियाँ ऊपर की तरफ या साइड में फैली हुई है, अच्छे से उनको प्रून कर दीजिए, कट कर दीजिए, तभी आपका पौधा बुशी बनेगा, तभी आपके पौधे पर पूरी गर्मी ढेरों फ्लावरिंग होने वाली है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मेरे पौधे पर कितनी सारी जो ब्रांचेस थी वो आई हुई थी। मैंने अच्छे से अपने पौधे को प्रून कर दिया है और अच्छे से आप देख सकते हैं कितनी सारी मैंने डालियाँ, वो एक्स्ट्रा जो भी डालियाँ निकली हुई थी वो सभी निकाल दी है। और मेरा पौधे को आप देख सकते हैं पत्ते एकदम से लश ग्रीन है एकदम से। दूसरा काम हमें क्या करना है, जितनी भी आपकी सूखी टहनियाँ हैं पौधे पर या सूखे पत्ते बने हुए हैं, पीले पत्ते बने हुए हैं, उनको भी आपको अच्छे से निकाल देना है, क्योंकि हम अब हम खाद देंगे और जो खाद का न्यूट्रिशन है वो इन सूखी ब्रांचेस को भी मिलता रहेगा, हमारे पौधे को इतना नहीं मिलेगा जितना उनको मिलता रहेगा। तो इसलिए उनको निकालना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। जितनी भी सूखी टहनियाँ या सूखे पत्ते आपके पौधे पर बने हुए हैं उनको निकाल दीजिए। आप मेरे पौधे पर देख सकते हैं एक भी टहनी सूखी हुई नहीं है, पत्ते बिल्कुल भी पीले नहीं है, लश ग्रीन पत्ते बने हुए हैं। तो बहुत ही बढ़िया मेरे पौधों की ग्रोथ हो रही है, क्योंकि अभी धीरे धीरे जो पौधा है वो डोरमेंसी से बाहर आने की कोशिश कर रहा है। धीरे धीरे इस पर नया फुटाव होता जा रहा है दोस्तों। तीसरा काम हमें क्या करना है, जो इस टाइम बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, वो है गुड़ाई। पौधों की गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी है। जितनी भी खरपतवार आपके पौधे के आसपास उग गई है उसको निकालना ज़रूरी है। गुड़ाई आप कर दीजिए, क्योंकि अभी जो पौधा है वो रेस्ट मोड पे था, अभी धीरे धीरे पौधा एक्टिव हो, होगा और उस पर बहुत सारी कलियाँ बनेगी, नई ब्रांचेज आएगी, फूल ढेरों, पूरी गर्मी पौधा है ना फूलों से भरा रहेगा दोस्तों। तो इस टाइम पर प्रूनिंग करना, गुड़ाई करना, ये सभी बहुत ज़रूरी होता है। तीसरा हाँ काम है वो खाद देना। गुड़ाई करने के बाद खाद बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। और खाद मैं क्या देने वाली हूँ दोस्तों, तो ये है वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप गोबर की खाद या फिर किचन वेस्ट से जो कंपोस्ट आप तैयार करते हैं वो भी ले सकते हैं। मेरे पास वर्मी कंपोस्ट है तो मैं इसी का इस्तेमाल कर रही हूँ। और दूसरी चीज़ मैं, मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ दोस्तों सरसों की खली। बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं इसमें, जैसा कि मैंने बताया जो मोगरे के पौधे हो कैल्शियम से भरपूर खाद बहुत अच्छी लगती है, ढेरों फूल आते हैं इसमें। तो इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम बहुत मात्रा में होता है। पूरी तरह जो रिच खाद है ना वो है न्यूट्रिशन से भरी हुई रिच खाद है दोस्तों ये। तो सरसों की खली का इस्तेमाल आप अपने मोगरे के पौधे पर अभी करते हैं तो आपका पौधा है ना इतना बुसी बन जाएगा, ढेरों कलियां, ढेरों फूल इसमें आएंगे। और जो, जो भी जो भी वैरायटी आपके घर में या आपके गार्डन में लगी हो सभी पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। तो मैंने पाँच जो चम्मच है वो वर्मी कंपोस्ट की ली थी, एक चम्मच मैंने सरसों की खली ली थी और दोनों को मिक्स करके अपने पौधों की जड़ों में डाल दीजिए दोस्तों। आपको भरपूर इसका जो है ना लाभ मिलेगा आपके पौधे को, आपका पौधा बुसी बनेगा, ढेरों फूल, पूरी गर्मी है ना फूलों से भरा रहेगा। दूसरा काम हमें क्या करना है दोस्तों, क्योंकि इस टाइम पर पौधे पर इंसेक्ट का अटैक भी काफ़ी होता है। हमारे पौधे पर अगर इंसेक्ट का अटैक हो गया तो हमारा पौधा की ग्रोथ अच्छे से नहीं होगी, वो है ना फिर सूखता ही चला जाएगा। तो इसमें के उसके लिए आप क्या करना है कि आपको है ना या तो नीम ऑयल अगर आपके पास है तो उसका स्प्रे कर दीजिए। मैं जो है ना मैं क्या करती हूँ, मैं एक बायो एंजाइम बना के रखती हूँ, जैसा कि ये नीम की पत्तियों का और एलोवेरा को काट कर मैं काफ़ी लॉन्ग टाइम से, क्योंकि ढाई से तीन महीने क्या कम से कम चार से पाँच महीने इसको हो गए हैं और काफ़ी है ना न्यूट्रिशन जो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत बढ़िया कीटनाशक है, पेस्टिसाइड है ये। तो इसका इस्तेमाल मैं अपने हर पौधे पर, जितने भी सब्जियों वाले पौधे या फूल वाले या फल वाले जितने पर होता है उन पर सभी पे करती हूँ। काफ़ी अच्छा मुझे बेहतरीन रिजल्ट इसका मिलता है दोस्तों। आपके पास नीम ऑयल है तो आप इस उसका स्प्रे इस टाइम पर अपने पौधे पर कर सकते हैं। मैंने अपने पौधे पर अच्छे से एक लीटर पानी में वो जो लिक्विड था मेरे पास उसका मैंने स्प्रे किया है दोस्तों। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मुझे मिलता है। आप देख सकते हैं मेरे पौधे की जो पत्ते आप देख सकते हैं, लश ग्रीन पत्ते हैं, एकदम से ग्रोथ इतनी अच्छी हो रही है और बहुत ही बढ़िया पौधा हो रहा है। तो ये काम आपको ज़रूर करना है दोस्तों। मुझे उम्मीद है मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट।